हेलो एब्रिवन एड वेलकम टू तक्षिला लर्ने आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूँ एक रीजनिंग की कुईस को और इससे पहले भी दिखें कई कुईस में आपके साथ चाहिए वो रीजनिंग पर बेस्ड हो या क्वांट पर बेस्ड हो डिस्कस कर चुआँ और अगर अभी तक आपने उन में से कोई वीडियो नहीं देखी तो प्लीज हमारे चैनल पर जाके आपको प्लेलिस्ट में सारी वीडियो महाँ पर मिल जाएगे और एक बार रिक्वाइस भी आई करूगा कि प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लीजी अपने फ्रेंड्स को भी बताएं जो खासकर कम्पिरिटिव एक्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जहां पर हम सिर्फ सब्जेक्ट रिलेटिड वीडियो को डिस्कस करेंगे चाह ऐसे पैटरन ओफ कोशन जो की आपके आने वाले पेपर में एक्स्पेक्टिड है ठीक है कि यह कोशन आपको यहां पर मिलेंगे इसके लाबा देखिए मैं आपके साथ शॉर्ट ट्रिक्स भी रेगूलर बेसिस पर लेके आता हूं जहां पर जिनकी हेल्प से आपके कोशन क जादा से जादा सस्क्राइब करें और मोट्रिक्लिकेशन बेल जरूर प्रेस कर लें ताकि जैसी हम कोई वीडियो डाले तो उसका अपडेट आपके पास आ जाए तो चलिए इस कुईज को स्टार्ट करने से पहले अपना पेने पेपर साथ लेके बैठे ताकि जैसी मैं आ पहले पांच कोशन जो है वो अलफा न्युमेरिक सीरीज के टॉपिक पर बेस्ट है जहां तक इस टॉपिक की मैं बात करूँ अलफा न्युमेरिक सीरीज से खासकर प्री एक्जाम में अगर आप कोई बैंकिंग एक्जाम या इंशोरेंस एक्जाम देने जाते हैं तो उसम आपको अग्जाम में देखने को मिल जाएगा तो चलिए इस सीरीज को देखें आप जिसे 1, R, Z, T, इस तरीके से बहुत बड़ी सीरीज गिवन है और यह अलफानुमेरिक है अलफानुमेरिक मल्दब आपको देखने को मिल जाएगे इसके राबा कुछ सिंबल्स भी आपक जाएगे मल जाएगे इसके राबी सिंबल्स देखने को मिल जाएगे अब पैरा पौशन देखें यहां पर क्या है इस तरीके से देखें कोशन बनेंगे एक्जाम में तो इसे कितने consonants उपर इस series में present है तो एक तो देखिए हमारे होते हैं vowels तो आप सभी जानते हैं हमारे 26 alphabets होते हैं तो देखिए पांच हमारे होते हैं तो जो remaining हमारे बच्चे 21 alphabets वो क्या होते हैं वो हमारे होगे consonants, ठीक है जी, तो यानि जो अगरना बातरों A, E, I, O, U, ये हमारे क्या है? वो जो remaining alphabets बचे वो क्या है हमारे consonants है, कितने होगे थे कि 21 हो जाएंगे हमारे consonants और 5 हो जाएंगे सभी को पता ही है, अब इस वो कोशे ने पुझा गया क्या है, कि how many consonants are there in the above arrangements, मतलब यहाँ पर यहाँ पर देखे क्या आना चाहिए, एक number आना चाहिए, ठीक है, तो यह आपको देखे बताने कि how many consonants are there in the above arrangements, each of which is immediately preceded by a consonant and immediately followed by a number, तो देखते हैं चलिए, अब देखे सबसे पहला जो हमारा consonant आपको दिखाई देगा वो है R, पर देखे इसके पीछे क्या है, immediately preceded by a number, जबकि होना कि क्या चाहिए था, immediately preceded by a consonant, तो इसलिए R तो नहीं होगा, चिक है, then Z की अगर हम बात करें तो देखे, Z के immediately preceding तो देखे, consonant है, बट अगर हम बात करें, immediately after अगर बात करें तो देखे, बहाँ पर भी एक consonant है T, जबकि यहाँ पर एक number होना चाहिए था, तो ही हम उसको consider करते है, चिक है, चलिए, Z के बाद अगर हम बात करें T की, तो यह देखे एक हमारा pair बन गया, ऐसे बट एक करते है, तो highlight यह देखे, हम बात करें T की, तो T जो है, एक consonant है, और उसके immediately preceding भी देखे, consonant है Z, और T के immediately following एक number है, और यही तो देखे हम बता ना था कि ऐसे कितने consonants उपर सीरीज में present है, जिसके immediately preceding है consonant हो, तो आप देख सकते है, T के just immediately preceding a consonant है Z, और immediately follow, क्या कर रहे है, एक number follow, इसके अब एक यह कर हम बात करें, तो देखे, A के just पीछे number है, और आगे भी number है, तो इसको तुम consider नहीं करेंगे, और खेर, A वैसे भी वोवल है, हम इसे consonants देखे है, तो आगे देखे, D हमारा consonant है, but again, D के just, अगर हम preceding बात करें, immediately कि उसे क्या precede कर रहे है, D को, एक symbol precede कर रहा है, जबकि हमें consonant लिए, ये एक pair देखे, बन जाएगा, D, F, I का, यानि main में बात करूप, F एक consonant है, जिसके immediately preceding, भी a consonant है, D, और immediately follow, इसको क्या कर रहा है, number, ये देखे हमारा pair बन गया, ठीक है, चलिए, next बात कर लेते है, U तो हमें consonant चाहिए है, बट यहाँ पर number है, ठीक है, D, इसके लावे, I है, I भी नहीं होगा, क्योंकि इसके आगे copyright का है, और हमें ये नहीं चाहिए, ठीक है, आगे धीरे-धीर चलते है, X भी नहीं हो सकता, M भी नहीं हो सकता, M के just आगे एक number होना चाहिए था, बट यहाँ पर यह हमारा हो जाएगा, MP6 का, आप देख सकते हैं, P जो है, हमारा consonant है, इसके just preceding भी देखिए, consonant आ रहा है, और just आगे क्या है, एक number है, चीक है, तो चलिए, तीन तो बन गहें, इसके अलावाद देख लेते किया, कोई और है, present है, आपर D तो देखिए, last है, तो हो नहीं सकत अगर आगे बात करें, यह देखिए, और भी present था, यहाँ पर मेरे से जल्दी में भी सो गया, वो इक यह था, यह देखिए, H वाला, आप देख सकते है, H एक consonant, आपर H के just preceding भी एक consonant है, M, और H के just आगे क्या है, 3, जो कि एक हमारा number है, तो आप देख सकते है, जो उपर हम कोशन में कहा गया था कि how many consonants are there in the above arrangement, कितने ऐसे consonants present है उपर arrangement में, जिसमें each of which is immediately preceded by a consonant, तो आप देख सकते है, T के just preceding भी a consonant है, F के just preceding भी a consonant है, D, H के preceding भी a consonant है, M, और ऐसी P के just preceding भी a consonant है, N, और immediately forward by a number, तो आप देख सकते है, T के just आगे 4 है, F के just आगे 1 है, H के आग आप में pair बन रहे है, 4, तो देख सकते हैं, A option में given है 1, B option में 2, C में 3, E में given है none, तो हमके हम mark करेंगे D, यानि more than 3, अब देख सकते हैं, 4 है क्योंकि ऐसे possible arrangement, तो इसलिए हम answer mark करेंगे D, यानि more than 3, next बात करते हैं, तो इस तरीक से this question को solve करना है, but, ही मैं आपको solve करके दि अब कहरें कि how many numbers are there in the above arrangement, each of which is immediately preceded by a letter, जिसके just देखिए, each of which is immediately preceded by a letter, यहाँ पर देखिए letter होना चाहिए, अब देखिए letter मतल चाहिए, अब देखिए letter मतल चाहिए वोवल हो या consonant हो, letter में देखिए vowel भी आ जाते हैं, consonant भी आते हैं, but not immediately followed by a symbol, यहाँ पर देखिए symbol जो है, इधर नहीं होना चाहिए, यह चीज़ देखिए बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है, कि how many numbers are there in the above arrangements, how many numbers are there in the above arrangement, उपर जो में series given, उसमें ऐसे कितने numbers present है, each of which is immediately preceded by a letter, जिसके just देखिए पहले एक letter हो, but not immediately followed by a symbol, और उसके आगे एक symbol ना हो, ठीक है, चलिए, इसके left hand side तो कुछ है ही नहीं, चीज़ इसको हम consider कर नहीं सकते, then इसके लावा देखिए, आगे है हमारा 4, यह देखिए हमारा बन जाएगा, ठीक है, जो क्योंकि देखिए, हमें क्या चाहिए था, जो हमारा number है, उसके just immediately preceding letter होना चाहिए, चाहिए वो alphabet हो या consonant हो, और उस next है हमारा 9, यह देखिए जो 9 है, इसके immediately preceding तो ठीक एक letter है, बट इसके just आगे अगे हम बात करें तो एक symbol आ रहे है, डोलर का, इसलिए हम इसको consider नहीं कर सकते है, 9 को, 4 को करेंगे, क्योंकि 4 के immediately preceding भी एक alphabet है, या letter मैं कह सकते हो, immediately following भी एक letter है, और हम एक symbol नहीं चाहिए इसके आगे, तो एक alphabet है, तो कोई दिकत नहीं है, बट अगे हम 9 की बात करें, तो 9 के just, उसे क्या follow कर रहा है, एक symbol follow कर रहा है, तो इसलिए हम 9 को consider यहाँ पर नहीं कर सकते, आगे अगे अगे बात करें, तो 1 है, यह भी देखिए हमारा pair बन जाएगा, F1, U, A, तो यह दोन है, तो इसलिए हम 8 को भी consider नहीं करेंगे, then आगे अगे अगे बात करें, 3 की, तो यह भी देखिए हमारा pair बन गया, क्योंकि 3 के just, अगर हम बात करें, तो preceding क्या है, एक alphabet है, एक letter है, कोई दिकत नहीं है, और just follow क्या कर रहा है, इसको एक number, again एक number कर रहा है, हमें बस symbol नहीं इसलिए हमारा pair बन गया, ठीक है, चलिए, then इसके बाद अगर बात करें, तो देखिए, 5 को तो हम नहीं consider कर सकते हैं, 5 के just immediately क्या इसे precede कर रहा है, एक symbol कर रहा है, तो इसको हम नहीं consider कर सकते हैं, 6 को कर सकते हैं, नहीं कि 6 के दोना तरफ क्या है, हमारे alphabets, हमारे letter present है, इ यहां पर भी देखिए, हमारे कितने ऐसे pair बन गए, 4 pair बन गए, और देखिए, options कि अगर बात करें, a में कि वना, none, 1, 2, 3, or, e option मैं mark करेंगे, more than 3, क्योंकि यहां पर हमारे 4 ऐसे pair बन रहे है, so next question कि अगर बात करें, तो देखिए, इसमें क्या पूछा गया है, कि how many vowels are there in the above arrangement, each of which is immediately followed by a symbol, यानि क्या कह रहे है, कि how many vowels, vowels देखिए, मैं आपको already बता चुक हूँ, कि A, E, I, O, O, और यू जो है, हमारे vowels होते है, तो how many vowels are there in the above arrangement, each of which is immediately followed by a symbol, जिसके देखिए, just आगे क्या हो, immediately क्या follow कर रहा हो, एक symbol, देखिए, symbol मैं आपको पहली बता चुक हूँ, उपर जिसके देखिए, dollar है, hash है, copyright हो गया, तो यह हमारे सारे क्या symbol है, तो हमें ऐसे vowels बताने है, उपर जो हमें series given है, उसमें से, जिसके immediately एक symbol follow कर रहा हो, तो चलिए देखते हैं, देखिए, सबसे पहला vowel जो है, एक just, आगे देखिए, क्या 9 है, और हम सभी जानते, 9 जो ह राधे उमारे, हमारे, u है, u देखिए, एक mover होता है, उसके just आगे हम देख सकते है, hash का symbol है, तो यह देखिए, हमारा पेर बन गया, देन आगे देखते है, बाच एक बाट देखिए, आई है, I है, आई भी देखिए, हमारे एक collective, आएक topic है, लगे आफिए, तो आगे भी हम उसके आगे क्या चेक करेंगे कि सिंबल रहे तो दो ही हमारे यहाँ पर पेर ऐसे बन रहे थे चले ने कि इसमें पुछाए गया है कि फोर we इसलिए ग्रूप फॉर्म कर रहे हैं. इन में से हमें वो ओप्शन बताना है जो उस ग्रूप को फोलो नहीं कर रहा है. यह जो जो ओप्शन है, आउट ऑ फाइफ चार में एक इसलिएरिटी है, तो चलिए अब हमें odd one out यहां से find out करना है इन 5 options में सबसे पहला देखिए जो a option में हमें given है r d a आप देख सकते हैं कि r इधर है उसको एक छोड़के alphabet अगर हम बात करें t फिर एक position छोड़के a तो r देंसकर एक का gap दें t फिर एक का gap a वैसे गर हम बात करें b option 9 d f तो यहां पर भी अगर आप देखे 9 a को एक छोड़के d बट यहां पर देखिए d और f में कोई डी gap नहीं है चलिए नेक्स बात कर लेते हैं हैश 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 की तो देखिए यह हमारा हैश है एक छोड़के दुबारा हैश और फिर एक और को हमने छोड़के एक को छोड़के वैसे देखिए बी ओक्षिन में यह अलग था बी ओक्षिन में नाइध दैन उसका एक का गैप d फिर कोई गैप नहीं लिया जिसके बाद हमारा f आ गया लेकिन जब हमने c ओक्षिन में देखा फिर यही पैटरन a वाला फोलो हो रहा था a a a gap then again hash फिर a gap h d की बात कर लेते हैं तो देखिए a और c में similarity तो मिलगी डी की अगर बात करें 5pd तो आप देख सकते हैं यहां पर 5 ए a gap फिर p और फिर again a gap d तो यहीं डी में भी ओई similarity है जो a और c में थी एक बड़ e का भी चेक कर लेते हैं ताकि हमें confirm ह हो जाए इमें देखिए में गिवन है आई एकस तो यानि हमने देखा एसी डी और इमें तो सिमिलारीटी थी क्या सिमिलारीटी है हमने एगर एल्फाबेट या सिंबल या नमबर गोई लिया फिर उसका एक छोड़के गैप लेके हमने लिया फिर एक का गैप दें इस तरीके से हमारे हमने चार ये पेर बना दिये एसके अगर हम बात है और वन आउट यहां पर देखिए हमारा हो गया बी तो हम क्या अंसर मार्ग करेंगे यहां पर बी ऑप्शन क्योंकि बी ही ऐसा यहां पर ऑप्शन है जो इस पैटरन को नहीं कर रहा जो A, C, D और E फोलो कर रहे हैं क्योंकि B ओप्शन में क्या कीवन था 9, D, F तो देखिए 9 और D के बीच में एक का गैप तो है बट D और F में तो कोई गैप नहीं है जबकि एक का होना चाहिए था इसलिए मारा आंसर क्या हो जगा है यहां पर B option बात कर लेते ह आप देखिए question number 5 में क्या कीवन है which one of the following is the fourth to the left of the twelfth from the left hand तो चलिए which one of the following is fourth to the left of the twelfth from the left hand तो देखिए left hand हमारा ये है और right hand हमारा ये है तो देखिए आप सभी जानते है 12, 11, 11, 12, 12, 12 from the left and हमारा हो गःए u, चिक हाँ, फ canopy left and हमारा हो गए u देन उसके पाद हेखिए fourth to the left again चीकर हम u से एगर fourth to the left देखिए तो 1-2-3-4 हमारा आजाएगा dollar का स्मबल, चिसे हम क्या मात करेंगे,'di option मात करेंगे बादें एक लिससे में को बने खाड़ाने के फिर विसका। करेंगे तो इसमें आपको सीधा पता होना जाए कि अगर दोनों left left है left left का combination है ना fourth to the left of 12 from the left तो उनक्या करेंगे सिंप्री 12 में से 4 को minus करेंगे तो इसमें हमें actual में find out क्या करना था 8th from the left हमसे पूछा गया था 8th from the left क्या है पूछे 1 2 3 4 5 6 78 तो मांक करेंगे बीओक्ष्ट है यहां पर जैसे left left is right left का combination होता यहां पर तो left left हना यहीं पर ढखे गर right left का combination होता यह प्र तो तो यहां पर आपकर फिशे फ्रम से 4 को minus कि या थिज़ राइट लेफ्ट लेफ्ट का कॉम्बिनेशन हो तो हम क्या करते हैं दोनों को एड़ करते हैं 12 और 4 गो एड़ करते हैं और अगर राइट राइट हो तो भी हम क्या करेंगे माइनस मा करेंगे यानि अगर लेफ्ट लेफ्ट का कॉम्बिनेशन हो जिसे यहां पर है लेफ्ट और लेफ्ट यहां राइट राइट का कॉम्बिनेशन हो तो हम क्या करेंगे यहां पर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यह चीज़ आपको पता होंगी जाए यह चीज़ देखने को इस तरीके के कोशन डेफिनेटली बैंकिंग या इंशोरेंस एकसाम में तीन से पांच कोशन देखने को मिल जाएंगे चाहे मैं प्री की बात करूँ या मेंस की बात करूँ तो बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है और खासने बैंकिंग या इंशोरेंस एक्जाम के पॉइंट आपको पूछे जाते हैं, रिपीट होते हैं आप A answer कब माक करेंगे, if only conclusion one follows अगर सिर्फ conclusion one follow हो रहा हूँ, तो B answer माक करेंगे, C तब माक करेंगे, if either conclusion one or second follows यानि जब या तो conclusion 1 follow हो रहा हूँ या second follow हो रहा हूँ next अगर बात करें D हम कब mark करेंगे इस neither conclusion 1 nor second follows D हम तब mark करेंगे जब ना तो conclusion first follow हो रहा हूँ ना ही second follow हो रहा हूँ और E तब mark करेंगे दोनों के दोनों conclusion follow हो रहे हो यह देखिए लगबग हर question में same रहता है जो यह 5 हमारे conclusions है A, B, C, D, E यह जब 5 options है हम A option कब mark करेंगे जब सिर्फ conclusion 1 follow हो रहा हो D mark करेंगे जब सिर्फ conclusion 2nd follow हो C mark करेंगे जब either conclusion 1 और 2nd follow हो D जब दोनों ही follow ना हो रहे हो मैं आपके साथ 5 questions जब discuss करगो तो definitely अगर आपने अभी तक inequality का concept नहीं पता तो इससे आपको definitely confidence मिलेगा क्योंकि सारे previous year pattern पर based रहेंगे एक question चलिए Question number 6 जो है खाफी अच्छा question है और इसके लिए दिखिए आपको मैं बता तो कि अब इतला को समझा दूँगा बट वैसे विदाव पैनेंट पेपर आपको पांचो के पांचो questions solve कर सकते हैं एक्जाम में ठीक है मैं आपको बताता हूं कैसे करना होता है पर पहले पर मैं आपको concept बता देता हूं अब हमें statement दे दी गई है x is greater than p is greater than q is greater than equal to r के एक और कोमा से separate करके एक और हमें given है x और y के बीच में relation x is equal to y और x और z के बीच में हमें relation given है x is less than equal to z चरिए तो एक तो चीज देखे मैं आपको पहले ये बता दूँ आपको मैं example कुछ लेके बता देता हूं जैसे पूर example ऐसे हैं मैंने की बादे एक इस greater than equal to c is greater than equal to d अब देखें अगर हम बात करें इसमें आपको symbols की direction भी देखनी है अगर आप देखें a से b, b से c, c से d के बीच में symbol की direction a की तरफ कोई open हो रहे है न अगर मैं a से b, b से c और c से d देखें तो option जो symbol है को a की तरफ open हो रहे है यह चीज़ सबसे पहले आपको देख रही है कि symbols की direction में open हो रहे है अगर देखें आपको बीच में greater than का symbol है यानि a is greater than b, b is greater than equal to c is greater than equal to d अगर देखें मैं को b और d के बीच का relation पूछा जाए तो यह चीज़ आपको हमेशा ध्यान देनी है क्योंकि b और d के बीच में कौन-कौन से symbol present है सिर्फ greater than equal to का है न तो हम क्या answer mark करेंगे final answer कि b is greater than equal to d यहीं पर देखें कि ऐसा भी अगर होता for example a is greater than b is greater than equal to c is equal to d तो obviously बात है क्योंकि c जो है वो हमारे d के equal है तो अगर b जो है वो greater than equal to c है और c equal to d है तो हम यह भी कह सकते है जो b है वो देखें ओवेसी बात है greater than equal to d भी तो हो जाएगा यह चीज़ आपको हमेशा ध्यान देनी है क्योंकि b अगर b की value जो है वो greater than equal to c है और c जो है वो हमारे d के equal है तो ओवेसी बात अगर मैं इनको आपस में interchange कर दूँ c के place पे d लिख दूँ तो हमारा conclusion क्या हो जाएगा कि b is greater than equal to d ठीक है तो अगर देखें a की direction में open हो रहे हो जैसे greater than equal to greater than equal to equal to तो हमारा final conclusion क्या राएगा greater than equal to यहीं पर देखें अगर ऐसा हो जैंको बता देता हूँ अगर ऐसे हो देखें greater than equal to a is greater than equal to b is less than equal to c अब देखें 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 अगर जो हमारे symbols है वो opposite directions में open हो रहे है एक तरफ यह बढ़ा symbol है greater than equal to गा और एक तरफ less than equal to गा तो अगर मैंसे a और c के बीच में कोई relationship पूछी जाए कि a और c के बीच में क्या relationship है तो मैं यहाँ पर नहीं बता सकता कि a बढ़ा होगा c बढ़ा होगा कि क्या होगा तो यहीं पर ऐसा अगर होता है a is greater than equal to b is greater than equal to c तो हम definitely कह सकते थे कि a is greater than equal to c जबकि उपर वाले option में हम ऐसा नहीं कह सकते क्योंकि जो symbols की direction है वो opposite direction में open हो रहे है next अगर मैं बात करूँ जैसे मैंने लिखा था कि a is greater than b is greater than equal to c is greater than equal to d आप देखिए मैंने b और d के बीच का तो आपको relationship बताया यहीं पर देखिए अगर a और c या a और d के बीच में relation पूछा जाए तो अगर आप देखिए-देखिए symbol a की direction में open हो रहे है और आप हमेशा मान के चलिए कि greater than symbol है इसको हमेशा priority देगे greater than equal to के comparison में यानि अगर इस तरीके से हमारे देखिए symbols है तो सब देखिए हमारे priority किया रहे है कि greater than रहेगी then उसके बाद greater than equal to और end में equal to रहे है तो यह आपको हमेशा ध्यान देनी तो priority wise सबसे जादा priority हमारी किस priority देते हैं इन सिंबल्स देन इसके बाद देखिए greater than equal to less than equal to और आप सब जानते हैं मारे total 5 ही inequality के symbols होते हैं और अगर इपोजिट डिरेक्शन में open हो रहे हूं जैसे मैं अगर कहूं A is greater than B is less than C तो देखिए मेरे को यह तो confirm है A जो है वो B से बढ़ा है और B जो है वो C से छोट है बट यहीं पर देखिए अगर मेरे से A और C के बीच में relationship पूछी जाए है जो है वो B से बढ़ा है और C जो है वो भी B से बढ़ा है आप देख सकते हैं उपर से चीज़ों में clearly दिख रही है क्योंकि A is greater than B is less than C यानि A जो है वो B से बढ़ा है और C जो है वो भी B से बढ़ा है यहीं पर देखिए अगर ऐसा होता कि A is greater than B is greater than C तो obviously बात हम कह सकते हैं जो A है वो greater than C होगा तो इस तरीके से अगर आपको देखिए symbols के बारे में पता हो कि हम किसको priority देते हैं अगर opposite directions में हैं तो हमारा conclusion कैसा रहेगा कि हम conclusion बता भी सकते हैं कि नहीं अगर आपको ऐसा पत हो अगर आप देखिए इतनी practice कर लेते हैं तो obviously बात है कि आप इन questions को without pen and paper solve कर सकते हैं मैं भी आपके आगे देखिए without pen and paper solve करता हूँ अब देखिए ध्यान से बिल्कु देखिए और जो भी important points आपको समझ ना आ रहे हो वो आप देखिए comment box में में पूछ लीजेगा आपक इसके लाब आप यहाँ पर भी important points को not down करते चलें तो देखिए y is greater than r अब देखिए यहाँ पर given है x is equal to y x is equal to y चीक है तो देखिए मैं इस x को जो है यहाँ पर क्योंकि हमें conclusion number one में y is greater than r y जो है वो r से बड़ा होगा यह conclusion में पूछा गया है तो क्या ही true होगा के नहीं यह बताने के लिए देखिए क्योंकि मैं पता है x जो है वो y के बराबर है तो मैं यहाँ पर इस x को replace कर देता हूँ y से तो आप देखिए मेरा क्या है y is greater than p is greater than q is greater than equal to r क्योंकि मैं पता है x जो हो y के बराबर है तो मैंने क्या कि है simply x को replace कर दिया यहाँ पर y से तो y is greater than p is greater than q is greater than equal to r तो देखिए next relation पूछा गया y और r के बीच में क्या y r से बड़ा होगा तो देखिए मैं आपको पहले ही बताया था कि अगर symbols एक ही direction में open हो रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी greater है इस तरफ open हो रहा है और priority हम किसको देते हैं इन symbols को देते हैं greater than q as compared to greater than equal to तो हम क्या कह सकते हैं definitely कह सकते हैं y जो है वो r से बड़ा होगा तो पहला conclusion तो हमारा true हो गया next अगर अगर पाकर r is greater than z क्या r जो है वो z से बड़ा होगा अगर आर हमारा यहां पर है और z देखे यह हमारा यहां पर है और z और x के बीच में relationship हमें आपर given है x जो है वो z से छोटा है x is less than equal to z तुम simply क्या करेंगे मैं अभी आपको लिखते दिखा देता हूं बट यह चीद आपको औरली ही देखनी है क्यों यह r is greater than z है ना तो मैं यहां से देखे चलता हूँ r जो है हमें पता है r जो है हमें पता है कि less than equal to जो है वो क्यों है क्यों से लिखे अगर हम देखे तो क्यों इस तरीके से पी है x और x जो है वो इस तरीके से z है देखे यहां से हमने इस तरीके से ऐसे चले टीक है r जो है वो less than equal to क्यों से लिख लिए तो हमने से लिख लिए पी जो है वो less than x से फूंग लिख लिखे लिखें वह और हमें पता है x जो है यहां पर भी था और यहां पर बी था और यह तो यह हमारा x common होगे ना तो इसलिए लिए हम आर और z के bीच हम relationship this root और find out कर पा रहे हैं क्योंकि X यहां पर भी common था और X यहां पर भी common है तो ही हम R से Z के बीच में relationship define कर पा रहे हैं अब हम से पूछा गए कि R is greater than Z क्या ही हम चीज़ confirm कह सकते हैं कि R जो है को Z से बड़ा होगा तो आप देखें देखें, symbols की direction A की तरफ open हो रही है less than equal to, ठीक है, than इस तरीके से तो obviously बात मैं हमको पहले ही बताए था कि हम priority किसको देंगे इस symbol को देंगे less than को, तो हम क्या कह सकते हैं, R जो है वो less than होगा Z से यह इसका मैं ऐसे भी लिख सकते हूं, Z जो है वो R से बड़ा होगा यहां पर हमें conclusion to में बिल्कुल opposite given है, R is greater than Z, जबकि actual में हमारा क्या है, R is less than Z तो इसलिए हमारा conclusion to बिल्कुल यहां पर wrong हो जाएगा, तो इसका answer क्या होगा, मैं आपको पहले बताए था, last इदर कि हम A कम mark करेंगे, if only conclusion 1 follows, तो इसलिए हमारा answer क्या होगा, A option, क्योंकि हमारा सिर्फ यहां पर conclusion 1 ही follow हो रहा है, चलिए, next question number 7 ही बात कर लेते हैं, चलिए, तो इसको देखिए पहले वीडियो को post करके, एक question मैं आपको बता चुकों, concept भी देखिए, काफी हल तक बता चुको इसके लाव वीडियो फों में भी मैं आपके साथ यह काफी detail में, यह lecture मैं आपके साथ, आपके साथ inequality का, तो अगर आपको doubt है, तो वो भी देख सकते हैं, तो चलिए, तो solve करें इस question को, इसमें देखिए, जो सबसे पहला हमारा confusion है, वो है, S is equal to Q, S जो हो Q के बराबर होगा अब देखिए, S हमारा यहाँ पर है, और क्यो हो यहाँ पर है, बट अगर आप देखेंगे, कोई तो ऐसा देखिए, relation होगा, जो इनके बीच में common होगा, तो ही हम इनके बीच में relationship जो है, वो define कर पाएंगे, चलिए, तो इपर दुबारे मैं आपको करके दिखा देता चलिए, S is equal to जो है ना, तो चलिए, यहाँ से चलते हैं, अब देखिए, S यहाँ पर है, यहाँ पर देखिए, हमारा T आ गया, चिक है, T आ गया, इसके अलावा गर देखिए, बात करें, क्योंकि क्यों जो है, देखिए, वो यहाँ पर है, तो, बट देखिए, यहाँ पर जिसमें को options में बताया था, कि, अब हम देखिए, यहाँ पर जब P और Q के बीच में एक relationship given है, यहाँ पर जब S और T के बीच में given है, बहुत important question है, इसे ध्यान से देखिएगा, P और Q के बीच में relationship given है, S और T के बीच में given है, और यहाँ पर given X is equal to Y, और X is greater than Z, तो इसको ब Q से बड़ा होगा, यह चीज हमें बताने के actual में true होगा के नहीं, तो देखिए, एक तो नहीं के X और Y के बीच में relationship given है, ठीक है, और X और Z के बीच में, बट Q की relationship हमें सिर्फ P के साथ given है, यहाँ दोनों options में Q के साथ relationship पूछी गई है, यहाँ S equal होगा Q के, यह second option में given है, X is greater than Q, तो दोनों Q की relationship हमारी S और X के साथ given है, ठीक है, और S और X देखिए, अलग से कोमा में define है, इनकी जो है inequality, तो देखिए, क्यो के साथ हमारा सिर्फ P के साथ हमें given है statement में, कि P is greater than equal to Q, और हमें दोनों conclusions में भी क्यो की relationship पूछी गई है, और P किसी और भी relationship में define नहीं ह है, दुबारा यहां पर P किसी भी inequality में हमें नहीं given, तो obvious सी बात है, हम ये दोनों, जो है, जो conclusion है, इसको definitely conclude यहां पर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि देखिए, हमें S और Q के बीच में कोई relationship given ही नहीं है direct, क्योंकि हमें तो सिर्फ Q और P के बीच में given है, ठीक है, और P जो है, औ और किसी यहां पर connect होई नहीं रहा, किसी और inequality से, तो इसलिए हम definitely कोई भी conclusion को यहां पर true नहीं मान सकते हैं, ना तो S is equal to क्यों हम definitely conclude कर सकते हैं, और ना ही X is greater than Q conclude कर सकते हैं, क्योंकि क्यों का relationship हमें S और X के साथ directly कुछ given ही नहीं है, ना directly given है और ना ही यहां पर indirectly given है, क्यो और P का और relationship और किसी के साथ given ही नहीं है S के साथ, T के साथ, X के साथ की हम इनके बीच में relationship को define कर पाएं तो जैसे नहीं आँको बताया question number 5 में क्योंकि कोई भी conclusion हम definitely नहीं आपर conclude कर पाएं तो हम क्या answer mark करेंगे D option If neither conclusion 1 nor second follows ठीक है तो यह भी important question था इस तरीक का question भी आपसे एक्जाम में पूछा जा सकता है Next बात करते है question number 8 की S is greater than R, conclusion 1 में यह हम इसे S लिख सकते हैं R is less than S यह एक ही बात है इस भी फरत पर हैं यह हम S से भी लिख सकते हैं R is less than S या S is greater than R हम इसे इस तरीके से दोनों तरीके से बोल सकते हैं चलिए तो अब देखिए यहां पर गर मैं बात कूँ R is less than S या S is greater than R तो देखिए S का और S का देखिए T के साथ relationship given है और T का R के साथ तो ओवियसी बात हम S और R के बीच में relationship define कर सकते हैं देखिए मैं पता है S जो है वो less than equal to T है वो T जो है वो greater than R है और देखिए क्यों कि मैं आपको बताया था और हमसे अब relationship पूछा गया इस तरीके से S is greater than R यह हमसे देखिए conclusion number 1 में पूछा गया कि क्या जो है वो S R से बढ़ा होगा क्या S R से बढ़ा होगा और अगर हम S और R के बीच की relationship देखें तो देखिए symbols यहाँ पर क्या है देखिए opposite direction में open हो रहे हैं एक हमारा symbol जो हो इस तरीके से less than equal to और दूसरा greater का है तो देखिए symbols opposite direction में open हो रहे हैं तो इसलिए हम यहाँ पर definitely हम directly H is conclude नहीं कर सकते कि S जो हो R से बढ़ा होगा के नहीं तो इसलिए हमारा पहला conclusion तो यहाँ पर directly जो हो गलत हो गया क्योंकि हम definitely हम अगर कोई चीज़ को 100% नहीं बता सकते कि true होगी के नहीं तो definitely हम उसे consider नहीं करेंगे ठीक है एक तरफ यह सिंबल S से less than equal to इस तरफ open हो रहा है और दूसरा इस तरी के से तो मैं आपको पहले ही बताया थे कि अगर symbols की direction opposite हो तो हम कोई भी चीज़ definitely conclude नहीं कर सकते तो हमारा पहला conclusion गलत हो गया दूसरा अगर बात करें S is less than W या W जो है वो greater होगा एसे भी लिख सकते है ना तो आप देखें यह चीज़ आप clearly देख लिए कि T है हमारा W के equal है T is equal to W clearly यहाँ पर given है तो हम क्या करेंगे simply हमें relationship यहाँ पर given है S is less than equal to T S जो है वो less than equal होगा T के वो T जो है वो W के बराबर है तो मैं क्या करूँगा T को replace करूँगा W से तो मेरे पास आगया S is less than equal to W और मेरे से conclusion number 2 में क्या की बन था W जो है वो greater होना चाहिए S से तो मेरे पास आया कि W greater than equal to S यानि एक possibility मेरे पास वो भी है जब W जो है वो S के बराबर भी हो सकता है तो मेरे पास actual में आया ये उपर वादी statement को देखे कि W जो है वो greater than equal to S होगा और मेरे से conclusion में कहा गया है कि W जो है वो greater होना चाहिए S से तो मेरे एक possibility मेरे equal की भी है कि W greater than equal to S W S के बराबर भी हो सकता है तो हम इसे हम definitely conclude नहीं कर सकते कि W जो है नहीं कर रहा है तो आपको समझा आगे आपको next चलते है question no.9 पे इसमें directly relationship given है x, y, z और w की कोई कोमा से separate नहीं कर रहा है तो question बहुत easy हो जाएगा हमार लिए पहला हमें conclusion given है z is equal to x और दूसरा हमें conclusion given है z is greater than x तो एक चीज़ आप ध्यान से देखें क्योंकि दोनों में हमें z और x के बीच में relationship पूछी गई है तो आप जब भी यह देखें हमें conclusion one और second में किनी दो alphabet यह जैसे यहांपर z और x है हमारा इन्ही दो चीज़ों के बीच में हमसे relationship पूछी गई है दोनों confusion one और two में तो जाद तर आप देखेंगे कि इन questions में जो हमारा answer होता है वो इधर वाला होता है इधर option one और second follows क्यों क्यों मेरे को given है z is equal to y is less than equal to z या मैं कह सकता हूँ z जो है वो greater than equal to होगा z जो हो greater than equal to हो जाएगा x के एक बर मैं से रब कर देता हूँ थोटी सी मैं से गलती होगी लिखने है हमें given था x is equal to y is less than equal to z यह हमें देखे relationship given है x और z के बीच में तो यहां मैं इसको ऐसे भी कह सकता हूँ क्यों मैं आपको बताये था यहां पर equal का symbol है और यहां पर less than equal to तो हम किसको priority देंगे less than equal to यहां हम कह सकते है x less than equal to होगा z को यहां मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ z जो है वो greater than equal to होगा x देखे दोनों एक ही चीज है बहुत सारे students इसमें confused हो जाते है यहां देखे दोनों एक ही चीज है वो अस लिखने का तरीका बदल गया एक तरफ मैंने हम ऐसे भी कह सकते है x जो हो less than equal to होगा z यहां हम ऐसे कह सकते है z जो हो greater than equal to होगा x यह दोनों देखे एक ही चीज है और हमें conclusion number one और two में क्या गिवन है एक में given है z is equal to x तो देखे एक possibility मेरी यहां पर z is equal to x की भी है और दूसरा है z is greater than x तो देखे इनों अब मेरे को दोनों conclusions में इनोंने सारी possibilities को cover कर देखे तो यह मेरे पास दो ही possibilities आ रही थी चीक है मेरे पास possibilities आ रही थी z is greater than equal to x यहा तो z जो है वो x से देखे बड़ा होगा या z जो है वो x के बराबर होगा और दोनों की दोनों possibility मेरे को conclusion number 1 और 2 में दे दी गई तो मारा answer क्या होगा either होगा या तो if either conclusion 1 second follows तो इन दोनों में से ही कोई follow होगा और कुछ तो होई नहीं सकता तो यह बहुत important question था प्लीज note down कर ले और last question आज की quiz का भी discuss कर लेते हैं यहाँ पर भी देखे इन inequalities को कोमा से separate कर रहा है पहला conclusion given है y is greater than r तो हम देख सकते हैं y और s के बीच का relationship हमें given है s और r का तो हम क्या करेगे क्योंकि s common है तो यहाँ से y और r के बीच का relationship relationship डिफाइन कर सकते हैं हमें पता है और dyear par si home s every will let us जो inequality के science है वो एक ही direction में open हो रहे है और हम priority की देते हैं greater को सबसे पहले तो y जो हमारे greater हो जाएगा r से जो हमारे conclusion 1 तो definitely यहाँ पर true हो गया दूसरा conclusion देख लेते हैं r greater than z तो हमें r greater than z की अगर बात करें r अगर greater than z की बात करें पर लिए इतना पता है इस तरीके से r जो है वो s से चोटा है r जो ह가요 मेरे फीक आर जो एक और एससे चोटा है और y जो है वह अब यहान से देखें को हम आगे जौन जो हम कर लेंगे y जो है वो x के बराबर है और x जो है वो less than equal to z की तो इस तरीक से देखें मेरे पर आर और जैट के बीच का रिलेशन्शिप आ गया तो यहां से हम डेफिनेटली क्या कंक्लूड कर सकते हैं सारे देखें सिंबल एक डिरेक्शन में ओपन हो रहे हैं और हुम प्राइटिक को देंगे यहां पर इस सींबल को नइए को हम ऐसे लिख सकते हूं तो हम्हारा जो है से कंप ऐसका इसका अप्षिन और और यह कंपिजन वन फोलोस एक चीज़ दिखे मैं जो आपको मेन बताना चाहतू कि जब भी इन इक्वैलिटीज जो है वो कोमा से सेपरेट हो था हम उसको जोइन कैसे करते हैं यह बहुत इंपोर्टेंट चीज़ है जैसे मैं आपको करके बताया मेरे को आर और एस के बीच का रिलेशिंचिप गिवन है Wakanda ש वा किना और फिर वाई सेज गगो एक्सड़ के पास wondering आर पशिंचिप नहीं गिवन था फिर और घ्राटी आर और जैत के बीच का रिलेशिंचिप नहीं गिवन था फूमा से सेपरेट है विधा यहाग से चोटा है और फिर हमें यह पता है वह एक्स के बराबर है और एक्स जो है वह लैस दन इकोल टू जैट है तो यहां से देखिए में पस आर और जैट के पीछ का रिलेशन्शिप पागा है कि आर जैट से हमीशन चोटा ही होगा जबकि मेरे को सेक्ट कंक्लूजन में गिवन कि आर जैट से बढ़ा होना चाहिए इसलिए मेरा second conclusion गलत हो गया और पहला conclusion 100% तूरी था तो answer हम माग करेंगे a option if only conclusion 1 is true तो इस तरीकी साथ थी कि मैंने आपके साथ 10 questions solve करें 5 questions जो थे मैंने आपके साथ alpha numeric series पर based discuss कि जो कि बहुत important है किसी भी competitive exam के लिए खासकर tier 1 या प्री के पॉइंट और उसे और पांथ questions inequality के inequality के questions जाद तर जो है वो banking और insurance related exams में ही पूछे दाते हैं तो सबसे पहले देखिए आप मेंको comment box में अपना score बताए कि आपके 10 में से कितने marks यहां पर आए है और अगर देखिए आपके 8 या 8 से जाद है तो मैं कैसे तो आपकी बिल्कुल अच्छी preparation चल रही है और time को भी देखना है तो जैसी मैं आपको question लेके आपको वीडियो को pause करके पहले खुझ से time देखना है कि मैं कितने time में इस question को solve कर पा रहा हूँ क्योंकि question solve करना एक चीज़ है but within time limit क्योंकि अपके time बहुत limited होता है किसी भी exam है तो इसलिए आपको within time limiting उन question को solve करना है और आपके कितना score है बहुत Please comment box में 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 मेरे को बताए और एक बार दुबारा मैं आपसे request करूं आप प्ली जादर से जादा इस video को अपने friends के साथ शेर करें हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe करें ठाके हमें भी मोटिबेशन मिले ताके हम इस तरीके की और सारी काफी सारे तरीका की वीडियो आपके साथ ले किया है So thanks a lot friends for watching this video thanks a lot once again